हाँ है कि तो प्रेंट अब हम बात करते हैं पुटूनियों सीट्स के बारिम जैसे आपको दिख रहा है यह पीटूनियों का पधा है मतलब फूल है पर पब virkers user का फूल लग रहा है देखने से पता लग रहा है कि यप यूप यूप है जोकि हाइप आिमितिक कि बीच कम लग के बीच में हरा पूर्शन है यह और इससे पीछे जो है वो पीछे अंदर की तरफ आपको और वाइट बॉल्स से दिख रहे हैं वह इनका पोलन है और यह जो ग्रीन है यह स्टेगमा है पोलन जब इस्टेगमा से तक पहुंचता है तभी जो है वो इसके सीट्स बनते हैं तो आज से लगबग एक महीना पहले इसमें काफी फ्लॉवर्स खिले हुए थे तो मैंने सोचा आप मैं पॉलन करके देखती है तो मैंने इसका पॉलन किया इस ब्रश के द्वारा यह ब्रश है जो बच्चों को उसमें काम आता है इसकूल की ड्राइन के लिए इससे मैंने इसमें अंदर करके अंदर की तरफ से इसमें पॉलन लिया इस तरह सब पॉलन दूसका भी फॉलन लिया और पर इसकी यह ग्रीन पॉर्शन इस टेग्मा का इसंसे टच किया तो आप पॉलन शिफट गिया करे इसही तरह मैंने सारे उसका जितंव आ-दस फ्लावर थे उस समय उनका मैंने इस समय जो On पुराने फूल इस तरह हो जाते हैं बाद में इनी का यह पीछे का हिस्सा होता है इसमें यह हिस्सा होता है यह जब जड़ जाता है तो इसी में आई पीछे सीड बनता है उनमें जो है कुछ सीड बने जैसे यह है यह है यह है यह है और यह है इसी तरह जो रहा है वह सीट्स बने यह जो आप सीट्स दिख रहे हैं यह ब्राउन हो चुका है और फट चुका है बीच में से क्राव पुई चुका है इसका मतलब यह जो है वह लगबख पक चुका है और इसका उपर का वह फट जो गया है जिससे हवा उसे बाहर लगे और वह अंदर तक पहुंचे और सीट्स पूरी तरह सूख चुकी ने के मेरे हिसाब से यह अभी है अभी जो है वह काफी ग्रीन है और इसका मतलब यह अभी इसमें से जो है वह एनर्जी ले रहा है इसलिए जब यह भी थोड़े वह हो जाएंगी तब हमे इसको पीछे से तोड लेने चाहिए यह से इस तार इस तर है इस तर पीछे शीट पॉट को यहां से इस तरह कीसे से तोड़ देना चाहिए और उसको जो है वो किसी छायादा जगह में खुली उसमें किसी बाउल वगयरह में करके रख देना चाहिए जबकि यह सब पूरा यह इससा जो है वो सूख नहीं ज़ाए यह जो है वो डाई हो जाएगा, शूख जाएगा और फिर उसके इसका मतलब वो जो है वो पूरी तरह पक चुके है, इम्मेचौर नहीं है, यह प्रीमेचौर नहीं है इसको भी मैं बाद में तोड़ूंगी लेकिन आपको में तोड़के लिखाती हूँ, यह देखिए, यह से इस तरह से तोड़ना है, और तोड़ते टाइम ध्यान दखना है, नहीं तो इसके जो है क्रैक में से, शीट्स जो है वो पूर हो सकते हैं, बिखर जाएंगे और यह देखिए, यह मेरे रखने से ही इसमें शीट्स आगे हैं शिफ तेड़ा करने से ही इसमें शीट्स जोपकी मैंने भी इसमें प्रेस नहीं किया यह देखिए इसमें से शारी सीट्स आगे हैं कितने बारीक सीट्स हैं इसी तरह हम इनके जब पूरा पक जाएं लेकिन यह जो है अगर ही यह जो है ज्यादा पक जाएगा ज्यादा तभी करना ज्यादा अच्छा देगा इस तरह यह देखिए कितने बारीक सीट्स हैं, इनको भी अभी और थोड़े दे, यह शॉलेट सीट्स हैं, तो कि यह वह हो रहे हैं, लोड़क रहे हैं, यह जो है, इसको फिर हम जो है और तीन-चार दिल, चाया में सुका के हवा में, और फिर इसको किसी भीतर है, जो है वह प्लास्टेक के बखकर में इस टूर करके रख सकते हैं, और इसको अगले सीटन में बो सकते हैं, इसी तरह हम जो है, वह और भी सीट्स कलक्ट कर देगें, जैसी यह है, अभी है, यह है, यह है, यह है, यह है, यह है, यह है, इसको और तोरते हैं, दिदुदि, एक यह है, यह बीॐ, यह ने, इसको भी हम तोरते इसमें से कितने सारे सीच कितने सारे सीच